Hi everyone, I am Shruti and आज हम लोग डिस्कस करेंगे class twelfth accounts debenture redemption का topic redemption by conversion into shares. तो देखो क्या होता है ना, कई बार कंपनी क्या करती है, डिबेंचर इशू करती है और उसमें कंपनी ऐसे बोलती है कि जब रिडम्पशन का टाइम आएगा तो अगर डिबेंचर होल्डर की इच्छा होगी तो वो अपने डिबेंचर्स को shares में कन्वर्ट कर सकता है। और ऐसे कोई भी डिबेंचर होल्डर क्यों करेगा? क्योंकि शुरुआत में तो कंपनी जैसे न्यू होती है, उस टाइम पे हम लोग को नहीं पता होता कि भाई कंपनी कैसा परफॉर्म करेगी, तो हम उसमें क्या करते हैं कि चलो ठीक है डिबेंचर ले लिए और हमें रेगुलर डिबेंचर होल्डर को क्या मिलता है, फिर इंटरेस्ट मिलता रहता है। फिर जैसे जैसे कंपनी पुरानी होती है, अर्निंग्स उसकी इंक्रीज हो जाती हैं, तो फिर क्या होता है, डिबेंचर होल्डर का ट्रस्ट बन जाता है और रिडम्पशन के टाइम पे वो क्या करता है, फिर अपने डिबेंचर्स को shares में कन्वर्ट कर देता है ताकि वो अपने प्रॉफिट का शेयर इंक्रीज कर सके और वो कंपनी की ऑनरशिप में भी पार्टिसिपेट कर सके, राइट। लेकिन इसके लिए क्या होता है ना कि जब redemption by conversion into shares होता है तो ये केवल कौन से shares के लिए होगा, ये केवल कन्वर्टेबल shares पे ही हम ऐसा रिडम्पशन कर सकते हैं, मतलब जिस पे इशू के टाइम पे ऐसी कंडीशन रखी गई हो कि हाँ ये डिबेंचर्स कन्वर्टेबल था या डिबेंचर का ये वाला हिस्सा कन्वर्टेबल था, ठीक है। नॉन कन्वर्टेबल के लिए डिबेंचर के लिए कन्वर्जन अलाउड नहीं है। तो उसके बाद सेकंड थिंग, अगर हम कन्वर्जन कर रहे हैं तो कन्वर्जन के लिए हमें डीआरआर की ज़रूरत भी नहीं है और हमें इन्वेस्टमेंट जो 15% इन्वेस्टमेंट हम लोग करते थे, DRI that means debenture redemption investment, उसकी भी ज़रूरत हमको नहीं पड़ेगी। किसके लिए? कन्वर्जन, कन्वर्टेबल डिबेंचर्स के लिए। अगर हम नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स की बात कर रहे हैं, नॉर्मली नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स की बात कर रहे हैं, जैसे भाई डिबेंचर आपको रिडीम करने हैं, सब करना है, पैसे देने हैं, तो उसमें तो सब होगा, डीआरआर भी होगा, इन्वेस्टमेंट भी होगी, लेकिन जो हम कन्वर्टेबल हिस्सा है उसके लिए हम लोग को डीआरआर और डिबेंचर रिडम्पशन इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो बिल्कुल ये किसकी तरह है, कंसिडरेशन अदर देन कैश की तरह इसकी सारी कैलकुलेशंस होंगी। Issue for consideration other than cash हमने shares में भी डिस्कस किया था और हमने डिबेंचर्स में भी वो टॉपिक डिस्कस किया था। तो टाइम ना वेस्ट करते हुए हम सीधे प्रैक्टिकल क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहे हैं कि ध्येय लिमिटेड ने क्या किया, उसने टोटल 33 लाख रुपीस के डिबेंचर्स को रिडीम करने थे जो कि पहले कभी प्रीमियम पे इशू हुए थे। तो प्रीमियम पे इशू हुए थे उससे हमें फिलहाल कोई मतलब नहीं है। अब उसने कैसे किया, ट्वेल्व तैंतीस लाख में से 12 लाख के डिबेंचर्स को तो क्या किया, shares में कन्वर्ट किया और एक शेयर सौ रुपये का था और पच्चीस रुपये के प्रीमियम पे इशूड था। और बाकी क्या उसने क्या किया, बाकी डिबेंचर्स को उसने प्रेफरेंस शेयर में कन्वर्ट किया। एक प्रेफरेंस शेयर सौ रुपये का था और वो पाँच रुपये के प्रीमियम पे इशू था।
तो देखो इशू की एंट्री तो हम लोग इशू की एंट्री तो करने की ज़रूरत नहीं है। तो जब डिबेंचर रिडम्पशन की एंट्री ड्यू करेंगे तो डिबेंचर का क्रेडिट बैलेंस होता है। जब वो रिडीम होंगे तो हम एंट्री पास करेंगे debenture account debit to debenture holder account. Total debenture हमारे कितने के ड्यू थे? थर्टी थ्री लाख रुपीस के ड्यू थे, राइट। अब आप देखेंगे thirty three lakh rupees, right. अब देखो टोटल डिबेंचर हमारे ड्यू थे थर्टी थ्री लाख रुपीस के, जिसमें से ट्वेल्व लाख के जो डिबेंचर्स थे उनके लिए तो कंपनी ने क्या किया, उनके लिए कंपनी ने उनको इक्विटी shares में कन्वर्ट किया। एक शेयर था आपका हंड्रेड रुपीस का और ट्वेंटी फाइव रुपीस का उस पर प्रीमियम था। अच्छा रिमेनिंग, तो रिमेनिंग कैसे निकालोगे? थर्टी थ्री लाख में से हम लोग माइनस करेंगे ट्वेल्व लाख, तो कितना आ जाएगा? Twenty one lakh, right. Remaining twenty one lakh के लिए उसने क्या किया कंपनी ने, इनको प्रेफरेंस shares में कन्वर्ट किया। एक प्रेफरेंस शेयर सौ रुपए का था और पांच रुपए का उस पे प्रीमियम था। तो दो सिचुएशंस हो गई। तो सबसे पहले हम पहली पे देखते हैं कैसे एंट्री होगी। तो फर्स्ट एंट्री तो टोटल ड्यू की करा दी हमने, ठीक है। अब सेकंड एंट्री देखो कैसे होगी। सेकंड एंट्री में हम लोग जैसे डिबेंचर होल्डर को कितने पैसे देने हैं टोटलिटी में, डिबेंचर होल्डर को आपको टोटल ट्वेल्व लाख रुपीस देने हैं, राइट। टोटल आपको ट्वेल्व लाख रुपीस देने हैं। आप उनको क्या दे रहे हो, आप उनको इक्विटी शेयर कैपिटल दे रहे हो और वो सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व पे इशूड है इक्विटी शेयर कैपिटल। और कैसे निकालेंगे, ट्वेल्व लाख रुपीस हमको देने थे, एक शेयर था एक सौ पच्चीस रुपए का, ये रहा वन ट्वेंटी फाइव रुपीस का, राइट। तो कितने शेयर हमको देने पड़ेंगे, हमें टोटल मिला के ये डिवाइड करेंगे तो हमारा आएगा नाइन्टी सिक्स हंड्रेड shares. तो शेयर कैपिटल में आएगा ninety six hundred into hundred, that is nine lakh sixty thousand, ठीक है। और सिक्योरिटी प्रीमियम कितने का है, ट्वेंटी फाइव रुपीज का, तो सिक्योरिटी प्रीमियम हमारा हो जाएगा two lakh forty thousand rupees का, ठीक है। बारह लाख रुपए को हमने किससे डिवाइड किया, एक सौ पच्चीस से, तो ये टोटल कितना हो गया, छियानवे सौ शेयर आ गया। शेयर कैपिटल इसमें ninety six नौ लाख सिक्सटी थाउजेंड का है और सिक्योरिटी प्रीमियम इसमें कितने का है, दो लाख चालीस हजार का। अब जो नेक्स्ट ड्यू है वो कितने का है, डिबेंचर होल्डर को हमें देने हैं कितने, हमें डिबेंचर होल्डर को देने हैं ट्वेंटी वन लाख रुपीस। हमने उनको बदले में क्या दिया, हमने उनको बदले में प्रेफरेंस शेयर कैपिटल दी और वो भी प्रेफरेंस शेयर भी हमारा सिक्योरिटी प्रीमियम पे है। तो कैसे निकालेंगे हम लोग, टोटल हमें देने हैं ट्वेंटी वन लाख रुपीस और एक प्रेफरेंस शेयर हमारा वन हंड्रेड फाइव रुपीज़ का है, सौ प्लस पाँच। तो हमारे प्रेफरेंस शेयर कितने आएँगे डिवाइड करेंगे तो हमारे प्रेफरेंस शेयर आएँगे ट्वेंटी थाउज़ेंड shares, राइट। तो आप कैसे करोगे, शेयर कैपिटल में कैसे निकालोगे, twenty thousand into hundred that is twenty lakh, और प्रीमियम कितने का है, twenty thousand into five rupees का प्रीमियम है, that is one lakh, है ना। बिल्कुल कंसिडरेशन अदर देन कैश जैसी एंट्री हुई ना, तीन एंट्रीज हैं बस। Debenture to debenture holder total तैंतीस लाख रुपए देने हैं, बारह लाख की सेटलमेंट आपने शेयर कैपिटल देके करी और प्रेफ इक्कीस लाख की सेटलमेंट आपने प्रेफरेंस शेयर कैपिटल देके करी। सिंस हम बदले में पैसे नहीं दे रहे तो ना तो हमें डीआरआर बनाने की जरूरत है, ना ही हमें फिफ्टीन परसेंट इन्वेस्ट करने की जरूरत है। अब देखो एक कॉन्सेप्ट है, मान लीजिए कोई क्लास ऑफ डिबेंचर थे, वो ओरिजिनली डिस्काउंट पे इशूड थे, ठीक है। अब हम उनका रिडम्पशन कर रहे हैं, तो that means redemption of debentures which were originally issued at discount, अगर हम उनका उन वाले डिबेंचर्स का रिडम्पशन कर रहे हैं तो इसमें दो केसेस होते हैं कि अगर रिडम्पशन ड्यू डेट से पहले हो जाए, ठीक है, या अगर रिडम्पशन ड्यू डेट पर हो, ठीक है। अगर रिडम्पशन ड्यू डेट से पहले हो और किसकी मर्जी से हो, डिबेंचर होल्डर की मर्जी से हो, ओके, तो उस केस में हम लोग जो इनिशियली हमने डिस्काउंट दिया था उसको वापस ले लेंगे। क्यों? क्योंकि शुरू में मान लीजिए सौ रुपये का डिबेंचर हमने नब्बे में दिया और हमने उनको बोला कि हम आपके डिबेंचर्स को बाद में जाके shares में कन्वर्ट कर लेंगे, लेकिन अभी ड्यू डेट आई नहीं, उससे पहले ही डिबेंचर होल्डर ने अपना ऑप्शन एक्सरसाइज किया और उसने बोला आप मेरे डिबेंचर्स अभी की अभी कन्वर्ट कर दो। तो हमें जितने साल उस डिबेंचर के पैसे से प्रॉफिट कमाना था हमने नहीं कमा पाए, तो हम क्या करेंगे, वो डिस्काउंट उनसे वापस ले लेंगे। लेकिन अगर रिडम्पशन ड्यू डेट पर ही हो रहा है तो हम उस डिस्काउंट को वापस नहीं लेंगे, तो discount is not taken back, ठीक है। बाकी ये हम एक बार प्रैक्टिकल क्वेश्चन से आपको ज्यादा समझ में आ जाएगा। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, सोनाली एंटरप्राइजेस ने इशू किए ट्वेल्व हंड्रेड डिबेंचर्स, सौ रुपए का एक था, एट एंड हाफ परसेंट के डिस्काउंट पे उसने इशू किए। ये डिबेंचर्स 2011 में उसने इशू किए सितंबर में, इनका रिडम्पशन छह साल के बाद था, तो छह साल में के बाद यानी कि 2017 में पाएगा। लेकिन 1 जनवरी 2015 को ही यानी कि ड्यू डेट से पहले ये डिबेंचर्स को रिडीम करना पड़ा, shares में कन्वर्ट करा। क्यों, किसकी मर्जी से, at the option of debenture holder. तो ये क्या है, डिबेंचर इनिशियली डिस्काउंट पे इशूड था, लेकिन ड्यू डेट से पहले ही डिबेंचर होल्डर ने बोला कि मेरे डिबेंचर्स को आप कन्वर्ट कर लो, तो इस केस में हम डिस्काउंट को क्या कर लेंगे, वापसी ले लेंगे। ठीक है, कैसे लेंगे देखो मैं बुक में ही समझा देती हूँ। सबसे पहले हम लोग इशू की एंट्री पास करेंगे, that is very simple. Bank account debit to debenture application and allotment. कितने डिबेंचर्स थे? 1200 डिबेंचर्स थे और ट्वेल्व सॉरी सॉरी थाउजेंड रुपीज का एक था ना आपका डिबेंचर, तो थाउजेंड रुपीज में से हमने क्या किया, eight and half percent thousand rupees का माइनस कर दिया, तो थाउजेंड रुपीज का एट पॉइंट फाइव परसेंट आपका होगा एटी फाइव रुपीज, और ये माइनस करेंगे तो आपका डिबेंचर निकलेगा नाइन नौ सौ पंद्रह रुपये का। तो बारह सौ इंटू नौ सौ पंद्रह करेंगे तो that will be आपका कितना हो जाएगा, one ten lakh ninety eight thousand. ठीक है, फिर हम इनको ट्रांसफर करेंगे, जिसकी जनरल एंट्री होगी debenture application and allotment ten lakh ninety eight. लेकिन डिबेंचर तो कितने के हैं, ट्वेल्व हंड्रेड डिबेंचर है, सौ हज़ार रुपये का एक है, बारह लाख रिमेनिंग आपका क्या है, डिस्काउंट। बारह सौ डिबेंचर है, पिचासी रुपये का डिस्काउंट है। देखो ये डिस्काउंट यहाँ पे डेबिट हो रहा है, रिडम्पशन के टाइम पे जब आप इसको वापस लोगे तो ये क्या हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा। कैसे करोगे कि डिबेंचर रिडम्पशन के टाइम पे डिबेंचर ड्यू थे एक्चुअली ट्वेल्व लाख के, लेकिन हमने ये डिस्काउंट यहाँ डेबिट था वापस ले लिया, तो to discount one lakh two. That means हम डिबेंचर होल्डर को अब कितने रुपए वापसी करेंगे, जितने उसने दिए थे। उसने दिए थे दस अट्ठानवे, हम उसको दस अट्ठानवे ही वापस करेंगे क्योंकि उसने ड्यू डेट से पहले ही अपने डिबेंचर रिडीम करा लिए। फिर हम उनको डिबेंचर होल्डर को क्या देंगे, बदले में शेयर कैपिटल देंगे, और ये आपके बदले में shares आपको मेंशन नहीं है कि कितने रुपए के हैं, आपको क्वेश्चन में हाँ मेंशन नहीं है तो कुछ नहीं, हम हज़ार का ही मान लेंगे या मत मानो बेशक। Debenture holder to equity share capital पूरा हम कितने रुपए दे रहे हैं, दस लाख अट्ठानवे हजार। टू कैश हमने नहीं लिखा क्योंकि हम इन डिबेंचर्स को किस में कन्वर्ट कर रहे हैं, shares में कन्वर्ट कर रहे हैं, राइट। हमने क्या बोला, ड्यू डेट से पहले अगर डिबेंचर होल्डर अपनी मर्जी से डिबेंचर्स को कन्वर्ट कराता है तो हम उससे सारा दिया हुआ डिस्काउंट उससे वापस ले लेंगे। एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। फर्स्ट अप्रैल 2011 को ए लिमिटेड ने इशू किए 2007 परसेंट डिबेंचर, सौ रुपए का एक, और ये भी डिस्काउंट पे इशू थे, राइट। ये चार साल बाद रिडीम होने थे, और कैसे रिडीम करने थे, इक्विटी shares में कन्वर्ट करके, और एक शेयर सौ रुपए का था और वही शेयर पच्चीस परसेंट के प्रीमियम पे था। कंपनी ने ये डिबेंचर्स कन्वर्ट करे फर्स्ट अप्रैल 2015 को। देखो 2011 में इशू किए और चार साल इनकी लाइफ थी, तो 11 प्लस चार 2015 ही आएगा ना। That means ये डिबेंचर्स तो ड्यू डेट पे ही रिडीम है, तो हम क्या करेंगे, इन लोगों से डिस्काउंट वापस नहीं लेंगे। तो देखो इशू की entry simple, bank account debit to debenture application and allotment, two thousand debentures थे, और टेन परसेंट के डिस्काउंट के बाद कितने बने? नब्बे रुपए के बने, एक लाख अस्सी हज़ार। फिर नॉर्मल ट्रांसफरिंग की entry, debenture application and allotment एक अस्सी, डिबेंचर आपका कितने का था? सौ रुपये का था, डिस्काउंट आपका हुआ two thousand into ten rupees का। फिर जब रिडम्पशन ड्यू होगा तो हम डायरेक्ट एंट्री पास करेंगे, debenture to debenture holder two thousand into hundred. हमने ये डिस्काउंट वापस नहीं लिया क्योंकि रिडम्पशन किस पे है? ड्यू डेट पे है, राइट। अब आ, हम कैसे पेमेंट करेंगे? Debenture holder to equity share capital to S P R. कैसे निकालोगे? दो लाख रुपए आपको देने हैं, एक डिबें एक शेयर 125 का है ना, 125 कैसे आया? सौ रुपए का शेयर है और 25% के प्रीमियम पे है, तो कितना आया? 1600 शेयर आए। तो शेयर कैपिटल में कितना आएगा? 1600 इंटू सौ, और प्रीमियम कितने का होगा? 1600 इंटू पच्चीस, ठीक है। Debenture होल्डर दो लाख टू शेयर कैपिटल एक साठ to premium security premium reserve चालीस हजार। डिस्काउंट हमने वापस इसलिए नहीं लिया है क्योंकि debentures are being redeemed at due date. चलिए चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। डिबेंचर्स जो है रिडीम होने थे, ओके सॉरी, आपको जनरल एंट्री पास करनी है। आ, ऐसा हुआ है कि कैसे रिडीम करें debenture, ten thousand debenture redeem करें और एक डिबेंचर सौ रुपए का है, राइट। ये डिबेंचर अब कैसे रिडीम करें? At a premium of ten percent, तो पी ओ आर है टेन परसेंट और इनको क्या किया है? इक्विटी shares में कन्वर्ट किया है, लेकिन इक्विटी शेयर पार पे ही इशूड है, राइट। डिबेंचर्स जो कन्वर्ट हो रहे हैं उन पे पी ओ आर है टेन परसेंट का, कन्वर्जन हो रहा है इक्विटी shares में, बट इक्विटी shares पार पे इशूड है। तो देखो बिल्कुल सिंपल है, डिबेंचर्स कितने के हैं क्वेश्चन में मेंशन है, टेन थाउजेंड डिबेंचर है, हंड्रेड रुपीज का एक है, टेन लाख, लेकिन हम पी ओ आर भी दे रहे हैं। <clears throat> P O R है आपका कितने का, पी प्रीमियम ऑन रिडम्पशन है टेन परसेंट का, तो टेन लाख रुपीज देने हैं, उनका टेन परसेंट कितना हुआ? One lakh. That means total debenture holder को हमें कितने रुपए देने हैं? ग्यारह लाख। दस लाख की फेस वैल्यू और एक लाख रुपए का पी ओ आर, बस उनको बदले में आप shares दे दोगे तो debenture holder to equity share capital. कोई ज़रूरत नहीं है किसी भी चीज़ से डिवाइड करने की, क्योंकि हमें क्वेश्चन में मेंशन ही नहीं है एक शेयर कितने का है, तो सिंपल लिख दिया debenture holder to equity share capital eleven lakh, ठीक है। इसमें कन्वर्जन में मेनली आपको कहाँ ध्यान रखना है कि अगर डिस्काउंट पे इशूड थे तो रिडम्पशन ड्यू डेट से पहले हो रहा है या ड्यू डेट पर हो रहा है। Okay, thank you so much for watching.